Hello guys, welcome back to our channel PCMB Digital Gurukul. This is very important urgent notice for the students कि एक नया नोटिस जारी किया गया है जिसका सिंपल भाषा में मतलब ये है कि राउंड वन की counselling 9 फरवरी को ख़त्म होगी। कैंडिडेट्स इनको सीट रिज़ाइन करनी है, यानी जिन्होंने एडमिशन लिया है वो सीट छोड़ना चाहते हैं राउंड वन की, तो वो 15 फरवरी तक ये सीट छोड़ सकते हैं, वरना उसके बाद उन पर राउंड टू के रूल लगेंगे। राउंड टू का रूल क्या है कि जो सीट मिल गई वो फाइनल रहेगी, अनलेस एंड अनटिल उन्होंने क्या ना किया हो, अपग्रेडेशन के लिए अप्लाई ना किया हो। अगर उन्होंने अपग्रेडेशन के लिए अप्लाई कर दिया और अपग्रेड हो गई तो बहुत बढ़िया, और आपने अपग्रेडेशन के लिए अप्लाई किया और वो जो सेकंड राउंड का रिजल्ट है वो पंद्रह तारीख के बाद आए, तो अगर कोई अपग्रेडेशन नहीं हुआ तो पहली सीट ही आपकी कंफर्म मानी जाएगी, फिर आप पहली सीट नहीं छोड़ पाएंगे। पहले ऐसा होता था कि राउंड टू में अगर अपग्रेडेशन नहीं हुआ तो उसके दो दिन बाद तक भी आप फर्स्ट राउंड की सीट छोड़ सकते थे, वो इस बार चेंज हो गया है। अगर रेजिग्नेशन लेटर की बात है तो एमसीसी के पोर्टल से वो होगा, अलॉटेड कॉलेज में आपको जाकर बताना होगा कि I want to resign, वरना आपका रेजिग्नेशन नहीं माना जाएगा। किसी भी और फॉर्म में ईमेल वगैरह अगर आप करेंगे तो आपका रेजिग्नेशन नहीं माना जाएगा। अगर रिजाइन करेंगे तो राउंड टू में आप फ्रेश चॉइस फिल कर सकते हैं। रिजाइन नहीं करते हैं, अपग्रेडेशन के लिए आपने अप्लाई किया हुआ है, कोई भी अगर अपग्रेड नहीं हो तो फर्स्ट राउंड की सीट ही आपकी पंद्रह तारीख के बाद फाइनल मान ली जाएगी, right. In case candidate is given consent for upgradation in round two, लेकिन अपग्रेड नहीं हुई, she can not resign the seat allotted in round two and will have to retain the seat. ये मैंने बताया कि वो वही सीट आपकी फिक्स हो जाएगी अगर अपग्रेडेशन नहीं हुई तो। There is no option of registration in round two. Round one joint candidates जिन्होंने कोई पार्टिसिपेट नहीं किया राउंड टू में और नो रिजाइन द सीट, उनका जो है वो सीट फाइनल मान लिया जाएगा। अगर आपने राउंड टू में कोई पार्टिसिपेशन नहीं किया, अपग्रेडेशन नहीं किया और पंद्रह तारीख तक रिजाइन नहीं किया तो वही सीट आपकी फाइनल मानी जाएगी, राइट। तो ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है सभी बच्चों के लिए, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thank you so much for watching, keep supporting us. और ये नोटिस Telegram ग्रुप पर है जिसका लिंक अवेलेबल है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में।